नमस्ते पाड़ो, सुदर्भजानी अविका आवदे सेंजाना। अवे पच्छे पाड़्छे आगी जीना। एना लेवच्छे सुदर्सन। पहुत अच्छी कहानी हैं जन्मां सन्पठार सचन। इसका उन्पीस संवीतं सन्पनेशो और सन। सुदर्सन का मुलना, बद्रीना, सर्माथा, आपका जन्मा पंजाब के स्रियाल पुरण में भुआथा। जब आप छक्छे दर्जे में थे, तभी आपने प्रथम कहानी निकीती प्रेम जन्मीकरा, आपने भी पुर्दु में लेखन प्रारम की आपतस्पत्स्या, हिंदी के हिंदी में लगे नाड़, पहानी तता उपन्याश लिखकर हिंदी साहितों को संपुद भिया हैं। प्रस्तुत कहानी सुदर्सन जी वारा लेकित एक उत्यस्तदान कता है। मज़ो मानों भाना उपर हतारित में बाबा पार्ति के अधिक गोड़े की चल्चा दापु खड़क्षी के कानों तब कहुचती हैं। वह तोख्य से गोड़ा ले जाता है। प्रतु बाबा पार्टे की एक बार उसे गोड़ा लोटाने पर मुद्गों कर दिया, उसी बार्ट में उस्ट्रापूर का रतु परिमितन कर दिया, किसी बार्ट चौर यहां रकाष डाला गया है, इस कहानी में विनम्रता, उदारता, पॉस्याता, दयाबा, लोग इने की आ पांक्षा आधी दियोतों समाविष्ट की आगया है, देखों बज्चों, जीवन में ऐसी भी परिस्टेतियां आती हैं, हार दोड़बर भी जीत जाते हैं, तो बाबा बाती और डाटू खुड़क्षे की बहुत अच्छी कहानी है, और हम जब देखेंगे, तो में बहुत पच्छा लेंगे गार, मा को अपने मेटे, और निसान को अपने नम्ना आते के एद लेकर, जो आनद आता हैं, वही आनद पामापार्ती को अपना गोड़ा लेकर आता था, भगवत बजन से जो समय बचता था, वह गोड़े को और पर पोज़ा आता, वह गोड़ा वोभी, को अपने मेटे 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 दिखाय नहीं दिया था, बाबा पाति उससे सुल्टान का पत्व कारते थे, उनके गोड़े का ना क्या था? सुल्टान, बाबा पाति उनको सुल्टान का पत्व कारते थे, अपने हाथ से पत्वरादा थे, खुद दाना की लाते थे, और देख देख पर बहुत प्रसं करते उनके गोड़े के साथ को पहुत प्रसं करते थे, गोड़े को देखकर रवाब दूस रहते थे, उन्हें रुप्या, मार, अस्मा, जमीन, आदे अपना समु कुछ जोड़ दिया था, यहां पर भी उन्हें नबर के जिमन में भी दुना थी, अब गांवी बहार एक छोड़े से मुद्वी में रहते और वबार का पजन करते थे, मैं सुर्टान के नीना नहरोख सकूनगा, उन्हें ऐसा लगने लगा था, वे उस्तिजाल कर बढ़्दू के, कहते हैं, ऐसे चलता है, जैसे वो और भटाको थेकर ना चरहाओ, जब तक सं अब यांके समय सुर्टान पर चल कर, आन दस मिल का चकर न लगा लेते, उन्हें चैन दा आता, देखो, घोड़ा उतना प्रिय था, बाबा बारते घोड़े को देखकर पुशरेते थे, उन्हें उपर सामके समय बावले से चकर काटके, दस आट किलो मेटर गुमाते, तक त तरसी उस इलागे का कुख्याद दापु था, उस इलागे एरिया में एक खरक्षी नाप का नापु था, वह बभूत कर्शिद दापु था, उख्याद, लोग का नाम सुनकर बभूत का देते, नापुसे को सब लोग भूज़ते हैं, तो उनका नाम सुनकर का देते, होते ह वोय तो इस सुल्दान की किरती उसके कानों तक पुछा ली। किसी को गहा भी बाबा बाती के पास ऐसा गोड़ा है। उनकी बार कानों का पुछ गई। उसका अगदर उसे देखने के लिए अधिरों मोटाू। वह एक तिक दोगमर के समय बाबा पार्थी के पास पुछा और नमस्कार करके बेट गया अब उसने बहुत ऐसी प्रसंसा शुने थी गोड़े कि एक तिक वह बाबा पार्थी को मिलिये के लिए गया और नमस्कार करके बाबा बार्दी के पास उनके आसम में जाकर बेट रहे। बाबा बार्दी ने पूछा परक्षी क्या है आज चाल है। बाबा बार्दी भी जानके फिर उसने पूछा कि है किसा हर चाल है। कड़क से इन्हें सीष चुँआ कर गहां, कि आपकी दयारे मामा आपकी दया है, कहो इदर के से आगे, मामा बार्टी ने पूछा, नाम तो है, यहां किसी देख आये, तो सुल्टार की चाह खिजलाएं? क्या कहां? कि सुल्टार का मिने नाम शुटना है, तो कि जाहां कि देखोगे तो प्रसंद जाओ बाबा नहीं हैं कि वार्थी नहीं कमें इन लिए पत्राइड का चुनपरके हुआ है उसकी चाल उन्हारा मन मोलेगी, उनके गोड़े की प्रसंसा सुनका, बहुत ज्यादा प्रसंसा करने लगा, क्या करने लगा, उनकी चाल देते ने तो और भी अच्छा लगेगा, पेटे हैं, देखने में भी बड़ा सुन्दक है, खड़क्षे को बोड़ा देना लगा, बार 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 तो क्या करने लगा, गोड़े की प्रसंसा करने लगा, क्या देखेंगे तो बचा चलेगा, तो क्या करने लगा, जो उसे एक बार देख लेता है, उसके रधाइपर उनकी चाली हम्मीन हो जाती है, उनकी गोड़े की प्रसंसा सुनका, बहुत प्रसंसा करने पेपी है देखोगे तो पता चलेगा एक बार मेरी गोड़े को देख लेगे तो किली उन्थों ही देखते रहा जाओंगे। बहुत दिनों से मुझे अभिदा साथी आज उपस्ति हो सबाओं। क्या काम में बहुत दिनों से आगे में यह सोच रहा था। आज आगे आपूं देख लेता। बाबा बात्यों और कड़क्षी में बहुत जहा गोड़ा बांजा जाता है बहुत अस्तवल में पहुचे। बाबाने गोड़ा देखाया कमण से कड़क्षी में गोड़ा देखा आस्चार से। बाबा को लगा, देखो, ये लिए मेरा कोडा, और खड़क्षी आस्टर एसे, आ, इतना सुन्दर कोडा है, ऐसे आस्टर एसे दिखने लगा, उसमें सहस्तों बोड़े देख लेते, लेकिन परन्तु ऐसा सुन्दर मांका कोडा, उनके जिवन में अभी लेडी देखाता, क्या कहा, ऐसे बोड़े को मेरे पास वनाचारी को सुन्दर कोडा हो, ऐसे मन में सोचे ने लगा, और इस आखु एसे चीजों से त्याना, कुछ देर तर तो वा आस्तर एसके खड़ा हो गया, इसके बश्यात इसके रते में अच्छल होने लगा, त्या कोड़क्ते सुचने पंचल होने लगी और बालबों की अधीरता से बोला पंटु बाबाजी इससी जाल मुझे तो क्या क्या नहां बालब जैसे उताव्या हो जाते हैं खरक्षिकों भी गोड़ा देखना था, इसलिए पढ़ने लगा कि पे उनकी जाल नहीं देखो, तो मुझे कैसे मता चलेगा कि गोड़ा पेसा सुनता है, उनकी जाल पेसी सुनता है, बाबा जो भी मुटु शेगी थे, अपनी उस्तु की परसंसा दुसरे के मुझ से सुनने क इसलिए उनका अधरी की अधियो ओध उठा और गोड़े को फोलकर माहर ले गए, और गोड़ा वायू बेखने कि उनके लरा देखो, उनकी प्रसंसा संकर बाबा ने गोड़े को छोड़ा, और बाबा पाते गेड़के मायू बेखने गोड़ा चलने गता आखने सुना है, आराटाkę बोडा च्तन धाम भी येसा चकुंथा, ऐसे ही बोड़े को छोड़ कर बाबा दो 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 डें लोटा बोड़ा, तो बोड़े की चाल्थे कर उसके रधेंकर समौन लें लगा। सब लोगने लगा वह डाबू था और जो वस्तों से वसकार में उस वर्भा अपना अनिकार समझने लगता था उसके पास बाबू भूल भी था और आलमी भी थे जाते जाते उस ने गहा के बाबाजी में यह और आपके पास नरण है दुना दाबू था अगोधा है डाबू का अदू रिशा होता है दोहार इसा होता है तो मैं भी दे देख पर चला गया यह बोल के गया की बाबाजी अपकोरा में के पास नई रहने रहे दोगा बाबा बाते को दर गए अब उन्हे राथकों मीद मीद नी आती थी सारी राथ अस्तव रखवाली करता था, और रखवाली में कट्टे रगी थी, प्रतिक्षान, रोज उनको प्रक्षिन का दर लगते हला, पलको बहली नहीं ने बित गए, और वन न आया, यहाँ प्रति बाबापार्ति को छ असाधान होए, देखो बच्चो, चिंदा में, चिंदा में बोड़े क असाधान बिमारी बोड़े, लेपिन प्रक्षिको बोड़ गर्वया, आया, यहाँ नहीं, आया, यहाँ नहीं, चोगाणों आपार्तों मतों छे, ए बार्मसं छे, बीजा बार्मा परिका जोतुर्ण कराविस, पड़ाना जे सब्दार्म छे, ए पेला लाकिले चुन, पने अन्या को रहाँ अन्या करदा बार्मस थार्मस घार्तों मतों चुन, जबेबार्मस साध्य ए उडिया सल्क्षिको अगर्ण। आ कर बार्मस छे, बार्मस दे बार्मस छें, आप जोगाँ